Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
लोकसभा चुनाव अगले साल होने वाले हैं, लेकिन बीजेपी समेत सभी राजनीतिक दलों ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी है। इस बार बीजेपी अपने परंपरागत वोटरों के अलावा उन युवाओं पर भी निगाह लगाए हुए हैं, जो पहली बार मतदान करने जा रहे हैं। 18 साल की उम्र पूरी करके मतदान का अधिकार पाने वाले युवाओं की संख्या एक दशमलव आठ करोड़ है, जो पहली बार मतदान करेंगे। इस बार के लोकसभा चुनाव में इन युवा मतदाताओं की अहम भूमिका होगी, लिहाजा बीजेपी इनको अपने पाले में लाने की पूरी कोशिश कर रही है। इसी कड़ी में बीजेपी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के कार्यकर्ता कॉलेज परिसरों में युवाओं को आकर्षित करने में जुट हुए हैं। आरएसएस की यूथ विंग अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीवीपी ने पहली बार वोटर बनने जा रहे युवाओं से जुड़ने के लिए बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश समेत अन्य दक्षिण भारत के राज्यों में व्यापक स्तर पर अभियान शुरू किया है। एबीवीपी के एक कार्यकर्ता ने मेल टुडे को बताया कि हाल ही में एबीवीपी ने पटना, भागलपुर और मुजफ्फरपुर की यूनिवर्सिटी में 25 साल बाद पहली बार छात्र संघ चुनावों में जीत दर्ज की है। अब साल 2019 के लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखकर कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं और इनके जरिए पहली बार वोटर बने छात्र छात्राओं को जोड़ने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी नए वोटरों से जुड़ने की बात कह चुके हैं। उन्होंने बताया कि इस साल करीब एक दशमलव आठ करोड़ नए वोटर पंजीकृत होंगे, जो आगामी लोकसभा चुनाव में मतदान करेंगे। इसके अतिरिक्त बीजेपी सूत्रों का कहना है कि पिछले तीन साल से आरएसएस छात्रों को विचारधारा से जोड़ने के लिए व्यापक स्तर पर अभियान चला रहा है। पूर्वोत्तर भारत के राज्यों में आदिवासी युवाओं के लिए आरएसएस ने कई शैक्षणिक और स्पोर्ट्स कार्यक्रम लॉन्च किए हैं। बीजेपी के एक वरिष्ठ नेता ने कहा कि उनकी पार्टी ने हाल ही में हुए त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड विधानसभा चुनाव में भी ऐसी ही रणनीति अपनाई थी, जिसके सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिले थे।